Hello friends, welcome back to our channel RAC GYAN. दोस्तों, इस समय आईटीआई के SCVT वालों की परीक्षा चालू हो चुकी है। प्रयोगात्मक परीक्षा शुरू हो गई है, जिसमें 2017 के बैक और 2018 के सेकेंड ईयर, 2019 के फर्स्ट ईयर और 2020 के फर्स्ट ईयर की परीक्षा हो रही है। यहाँ पर मैं आप सभी के लिए परीक्षा खासकर इसलिए लेके आया हूँ क्योंकि ड्राइंग की परीक्षा जो है कि सबकी होने वाली है SCVT वालों की फर्स्ट ईयर एवं सेकेंड ईयर की, जो 2019 के भी विद्यार्थी हैं और 2020 के जो विद्यार्थी हैं। 2018 के बैच के सेकेंड ईयर की परीक्षा होगी, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को जो है कि प्रयोगात्मक परीक्षा दिखाना चाहता हूं कि किस प्रकार से प्रयोगात्मक परीक्षा यहाँ हुआ है। प्रयोगात्मक परीक्षा 250 पूर्णांक का होता है, जिसमें आपको सर्वप्रथम व्यवसाय जो है आपका मैकेनिकल रेफ्रिजरेशन एवं एयर कंडीशनिंग। टोटल प्रयोगात्मक परीक्षा में आठ घंटे की परीक्षा होती है, जिसमें दो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सर्वप्रथम क्या क्वेश्चन पूछा गया है प्रयोगात्मक फर्स्ट ईयर में SCVT का, फ्रॉस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर की सर्विसिंग व घटकों का परीक्षण कार्य करिए एवं फ्रॉस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर सिस्टम के परफॉर्मेंस की जांच कीजिए। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था SCVT के प्रथम वर्ष में कंप्रेसर के विभिन्न घटकों का सचित्र वर्णन करते हुए सभी घटकों का के मटेरियल के बारे में बताइए। और थर्ड नंबर पे होता है आपका वाइवा, जो बाहर से एग्जामिनर आके आपका वाइवा पूछते हैं। वाइवा में हमें कुछ कंपोनेंट के बारे में पूछा जाता है और आपके थ्योरी के बारे में पूछा जाता है कि आपको कितना नॉलेज है। इसी प्रकार से सेकेंड ईयर की भी परीक्षा में यही हुआ। सेकेंड ईयर की परीक्षा थोड़ी हार्ड होती है। इसमें क्या पूछा गया ये देखते हैं। यह भी हमारा टोटल पूर्णांक जो होता है इसमें ढाई सौ का होता है, इसमें आठ घंटे होते हैं। तीन क्वेश्चन इसमें भी पूछे गए। पहला एक क्वेश्चन जो होता है, डीप फ्रीजर सिस्टम के इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट की जांच करिए तथा खराब कंपोनेंट को बदलकर नया कंपोनेंट लगाइए। यह क्वेश्चन आपका एक सौ पचास नंबर का होता है। दूसरा क्वेश्चन, थर्मोस्टेटिक एवं ऑटोमेटिक एक्सपेंशन वाल्व को सिस्टम में स्थापित करिए। यह क्वेश्चन आपका नब्बे नंबर का है। और थर्ड जो हमारा होता है वाइवा, वो दस नंबर का होता है। यह हमारे जो है SCVT के द्वितीय वर्ष की परीक्षा है, प्रयोगात्मक परीक्षा। लेकिन मेरा वीडियो खास बनाने का यह मकसद है कि मैं आप सभी को जो ड्राइंग की परीक्षा होने वाली है SCVT की, उसके बारे में आप सभी को बता दूं कि किस प्रकार से परीक्षा में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आइए उस पेपर को हम देखते हैं। यह आपके सामने NCVT की जो है कि प्रीवियस ईयर का पेपर है 2019 वालों के लिए, और हम यहाँ पर इसी प्रकार से भी SCVT में भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बस अंतर यह रहेगा कि जो क्वेश्चन जो है जिस प्रकार से इंग्लिश में है वह हिंदी में पूछे जाएंगे, या कोई ख़ास अंतर नहीं है, लेकिन मैं फिर भी बता दे रहा हूँ। मैं आप सभी को यह दिखाना चाहता हूँ कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं इमेज को थोड़ा जूम करता हूँ।
यहाँ पर मैक्सिमम मार्क्स जो मैक्सिमम मार्क्स जो होते हैं वह पचास मार्क्स के होंगे। पहला क्वेश्चन पूछा जाता है, draw the free hand sketch of any two the following. इसमें से ये आपको चार ऑप्शन दिए रहेंगे जिसमें से आपको कोई दो हैंड टूल के इमेज बनाने हैं। पहला दिया है एनविल, दूसरा दिया है बॉल पेन हैमर, तीसरा दिया है आउटसाइड कैलिपर और तीसरा है माइक्रोमीटर। और इसमें चौथा क्वेश्चन है आपका, draw the isometric view of cube whose side is thirty five M M, यानी कि एक क्यूब बनाना है आइसोमेट्रिक व्यू में जिसकी साइड जो है पैंतीस एम एम होनी चाहिए। ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि दो फ्री हैंड टूल्स बनाने पड़ेंगे आपको फर्स्ट क्वेश्चन में, फिर उसके बाद जो है कि किसी एक टूल्स को बनाना पड़ेगा और थर्ड क्वेश्चन में आपको किसी का प्रोजेक्शन बनाना पड़ेगा और थर्ड में कोई क्यूब आइसोमेट्रिक व्यू में दे देगा बनाने के लिए। इसी प्रकार से SCVT में भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आप सभी घबराइए मत। एग्जाम के लिए आप सभी को ऑल the best.